दोस्तों, मैं सौरभ मलिक आप सभी का Only Top Study चैनल पर स्वागत करता हूं। Daily करंट अफेयर क्विज में आज हम देखेंगे 9 दिसंबर की करंट अफेयर को, जो कि सभी परीक्षाओं के लिए महत्वपूर्ण रहेगी। Daily करंट अफेयर क्विज में मैं आपको डेली 10 मिनट में 20 करंट अफेयर के क्वेश्चन आंसर्स को कवर कराता हूं, जो कि पूरे दिन की करंट अफेयर होती है। अगर आप लोग इस वीडियो का नोटिफिकेशन रेगुलर लेना चाहते हैं तो चैनल को अभी सब्सक्राइब कर लेना। आज का हमारा रिवीजन क्वेश्चन है, तेलंगाना के नए मुख्यमंत्री के रूप में किसने शपथ ली है? तो इस क्वेश्चन का आंसर सभी स्टूडेंट कमेंट बॉक्स में बताएंगे। शुरू करते हैं आज की करंट अफेयर को और पहला क्वेश्चन आपकी स्क्रीन पर है, मिजोरम के नए मुख्यमंत्री के रूप में किसने शपथ ली है? दोस्तों, पहले क्वेश्चन का राइट आंसर क्या रहेगा? Lalduhoma is the right answer, यानी कि पहले क्वेश्चन का राइट आंसर बी हो जाएगा। ये अभी मिजोरम के नए मुख्यमंत्री बने हैं, तो क्वेश्चन वेरी वेरी इंपॉर्टेंट हो जाता है। दूसरा क्वेश्चन है, उत्तराखंड वैश्विक निवेशक शिखर सम्मेलन का उद्घाटन किसने किया? दोस्तों, दूसरे क्वेश्चन का राइट आंसर रहेगा नरेंद्र मोदी जी ने, यानी कि A is the right answer. तीसरा क्वेश्चन है, गूगल की पेरेंट कंपनी अल्फाबेट ने कौन सा एडवांस्ड एआई मॉडल लॉन्च किया है? तो तीसरे क्वेश्चन का राइट आंसर रहेगा जेमिनी, यानी कि राइट आंसर इज बी. तो तीसरे क्वेश्चन का सही उत्तर दोस्तों बी हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर फोर है, आरबीआई ने लगातार पांचवी बार रेपो रेट को कितनी दर पर बरकरार रखा है? दोस्तों, क्वेश्चन नंबर फोर का राइट आंसर रहेगा six point five zero percent, यानी कि C is the right answer. तो चौथे क्वेश्चन का सही उत्तर दोस्तों सी हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर फाइव है, जयपुर वैक्स म्यूजियम में हाल ही में किसकी प्रतिमा का अनावरण किया गया? पांचवें क्वेश्चन का राइट आंसर रहेगा doctor B R Ambedkar ji की, यानी कि A is the right answer. देखिए, अगर आप लोग किसी भी कॉम्पिटिटिव एग्जाम की तैयारी करते हैं तो आप ये मास्टर PDF ले सकते हैं। मास्टर PDF का प्राइस एक सौ सत्तर रुपये है, यानी कि वन सेवेंटी रुपीज़ में आप लोग ऑल सब्जेक्ट की मास्टर PDF प्राप्त कर सकते हैं। PDF लेने के लिए डिस्क्रिप्शन बॉक्स में लिंक अवेलेबल है, या फिर आप हमारे व्हाट्सअप नंबर पे मैसेज करके भी लिंक ले सकते हैं, जिस पर आपको पेमेंट करना है और PDF आपको डायरेक्टली मिल जाएगी।
छठा क्वेश्चन है, राष्ट्रपति द्रौपदी मुर्मू ने किस केंद्रीय मंत्री को कृषि मंत्रालय का अतिरिक्त प्रभार दिया गया है? राइट आंसर रहेगा दोस्तों अर्जुन मुंडा, यानी कि option B is the right answer. सातवां क्वेश्चन है, हाल ही में किस राज्य ने the best sustainable wildlife tourism state जीता है? क्वेश्चन नंबर सेवन का राइट आंसर दोस्तों क्या रहेगा? मध्य प्रदेश, यानी कि B is the right answer, ये आपको याद रखना है। आठवां क्वेश्चन है, हाल ही में कॉप 28 में किस भारतीय यूनिवर्सिटी ने प्रतिष्ठित ग्रीन यूनिवर्सिटी अवार्ड जीता है? दोस्तों आठवें क्वेश्चन का राइट आंसर रहेगा आईआईटी मंडी, यानी कि option A is the right answer. Question number nine है, जम्मू कश्मीर रीऑर्गेनाइजेशन या अमेंडमेंट बिल 2023 में पीओके के लिए जम्मू कश्मीर विधानसभा में कितनी सीटों का प्रावधान किया गया है? नौवें क्वेश्चन का राइट आंसर रहेगा 24 सीटों का, यानी कि B is the right answer. दसवां क्वेश्चन है, लोकसभा ने जम्मू कश्मीर रीऑर्गेनाइजेशन अमेंडमेंट बिल 2023 पारित किया, इसमें जम्मू कश्मीर विधानसभा के लिए कितनी सीटों का प्रावधान है? दसवें क्वेश्चन का दोस्तों राइट आंसर रहेगा 114 सीटों का, यानी कि C is the right answer. Question number 11 है, भारत सरकार ने केन्या को कृषि क्षेत्र के आधुनिक आधुनिकीकरण के लिए कितनी रकम की ऋण सुविधा देने की घोषणा की है? और देखिए सेशन अच्छा लगे तो लाइक करना, अपने दोस्तों के साथ में, भाई बहन के साथ में ज़रूर शेयर करेगा इस वीडियो को। और सुबह साढ़े छः बजे Only Top Study चैनल पर ये वीडियो रेगुलर आती है। ग्यारहवें क्वेश्चन का राइट आंसर रहेगा 250 मिलियन डॉलर, यानी कि A is the right answer. बारहवां क्वेश्चन है, हाल ही में बीमा को सुलभ बनाने के लिए ए सी के ओ ने किसके साथ साझेदारी की है? बारहवें क्वेश्चन का राइट आंसर रहेगा दोस्तों फोनपे के साथ, यानी कि B is the right answer. Question number thirteen है, हाल ही में किसे बीबीसी का नया अध्यक्ष नियुक्त किया गया है? क्वेश्चन नंबर थर्टीन का राइट आंसर रहेगा समीर शाह, यानी कि C is the right answer. Question number fourteen का आंसर बताएगा, हाल हाल ही में किस राज्य सरकार ने सीएम फेलोशिप कार्यक्रम शुरू किया है?
क्वेश्चन नंबर 14 का दोस्तों राइट आंसर रहेगा उत्तर प्रदेश, यानी कि B is the right answer. Question number 15 है, हाल ही में कौन सा देश चीन के R B, sorry B R I से अलग हुआ है? तो पंद्रहवें क्वेश्चन का राइट आंसर रहेगा दोस्तों इटली, यानी कि B is the right answer. सोलहवां क्वेश्चन है, हाल ही में फिफ्टी नाइनवा फर्टिलाइजर एसोसिएशन ऑफ इंडिया वार्षिक सेमिनार कहाँ हुआ है? तो नई दिल्ली में हुआ है दोस्तों, यानी कि C is the right answer. सत्रहवां क्वेश्चन है, हाल ही में किसे जम्मू कश्मीर के लिए युवा मतदाता जागरूकता राजदूत नियुक्त किया गया है? सत्रहवें क्वेश्चन का right answer is Suresh Raina, यानी कि B is the right answer. अठारहवां क्वेश्चन है, हाल ही में किसने अपना पहला उपन्यास Zeba an accidental super hero launch किया है? राइट आंसर रहेगा हुमा कुरैशी ने, यानी कि C is the right answer. उन्नीसवां क्वेश्चन है, हाल ही में टाटा मोटर्स ने कहाँ अपना चौथा स्क्रैपिंग संयंत्र खोला है? उन्नीसवें क्वेश्चन का राइट आंसर इज चंडीगढ़, यानी कि B is the right answer. बीसवां क्वेश्चन है, हाल ही में किसने पहली बार एक हज़ार क्यूबिक क्वांटम चिप जारी की है? दोस्तों राइट आंसर रहेगा आईबीएम ने, यानी कि C is the right answer. तो 20 में से आप लोगों ने कितने क्वेश्चंस के आंसर सही किए हैं कमेंट बॉक्स में बताइएगा। आज का हमारा होमवर्क का क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से कौन सी महिला 2023 की विश्व की 100 सबसे शक्तिशाली महिलाओं की सूची में शामिल नहीं है? तो इस क्वेश्चन का आंसर सभी स्टूडेंट कमेंट बॉक्स में बताएंगे और जिसका सही उत्तर रहेगा वो मैं आपको कल की वीडियो में बता दूंगा। आज का हमारा क्वेश्चन ऑफ द डे है, भारत की सबसे लंबी सहायक नदी है। पाँच सेकंड का समय मिलता है, जल्दी से कमेंट बॉक्स में आंसर बताइएगा। दोस्तों भारत की सबसे लंबी सहायक नदी है, तो इस क्वेश्चन का सही उत्तर रहेगा यमुना, यानी कि D is the right answer. और ये हमारा कल का होमवर्क का क्वेश्चन था, हाल ही में चर्चा में रहा शब्द रिटर्न ऑफ किस क्षेत्र से संबंधित है? तो right answer is banking sector से, यानी कि ए राइट आंसर हो जाएगा।
और देखिए Daily Current Affairs की PDF लेने के लिए Only Top Study App को Download करिए, 5 स्टार की रेटिंग करिएगा। उसके बाद में आपको यहाँ से रेगुलर PDF मिलती रहेगी। और मास्टर PDF लेने के लिए आप सभी को क्या करना है, सिंपली, अ, डिस्क्रिप्शन बॉक्स में जो लिंक दिया गया है उसमें 170 रुपीज़ का पेमेंट करना है। PDF डायरेक्टली आपको व्हाट्सअप पर मिल जाएगी। ये हमारा व्हाट्सअप नंबर है और इसमें सभी सब्जेक्ट की मास्टर PDF अवेलेबल है। वीडियो अगर आपको पसंद आई है तो लाइक शेयर करिए, चैनल पर नए हैं तो सब्सक्राइब करिए, बेल आइकन को ऑन रखिए ताकि आगे आने वाली कोई भी वीडियो मिस ना हो। Thank you so much, bye bye everyone, take care, ख्याल रखें अपना, मिलते हैं नेक्स्ट क्लास में। और इसका आप स्क्रीनशॉट लेकर अगर हमें व्हाट्सअप नंबर पे भेजते हैं तो हम समझ जाएंगे कि आप PDF लेना चाहते हैं, मास्टर PDF, तो आप ऐसा भी कर सकते हैं, हमारे इस व्हाट्सअप नंबर पे स्क्रीनशॉट भी भेज सकते हैं। Thank you so much, bye bye everyone.